हरे कृष्णा, आज के प्रसंग में मिलकर प्रवेश करते हैं। एक बार बादशाह अकबर और बीरबल बाग में टहल रहे थे। अचानक अकबर ने प्रश्न किया, बीरबल, क्या तुम्हारे भगवान नारायण के पास नौकर चाकर नहीं है जो उन्हें गजेंद्र हाथी की जान बचाने के लिए स्वयं गरुड़ पर बैठकर आना पड़ा? बीरबल बिना उत्तर दिए चलता रहा। कुछ दिनों बाद अकबर और उसका परिवार नाव की सवारी पर गए। बीरबल भी साथ था। अकबर का पोता बीरबल की नाव में बैठा था। नदी के बीचों बीच पहुंचकर बीरबल ने अकबर के पोते को उठाया और नदी में फेंक दिया। यह देख अकबर दहशत में आ गया और तुरंत पोते की जान बचाने के लिए नदी में कूद पड़ा। उसने किसी भी सेवक को इशारा नहीं किया, विलंब नहीं किया। पोते को बचाकर नाव में लाया और अति गुस्से से बीरबल से बोला, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे पोते को नदी में धकेलने की? बीरबल ने शांति से उत्तर दिया, महाराज, ये मैंने किसी कारण से ही किया, आपको आपके सवाल का उत्तर देने के लिए। अकबर गुस्से से बोला, कौन सा सवाल, कौन सा उत्तर? जैसे आप अपने पोते की जान बचाने के लिए तुरंत स्वयं नदी में कूद पड़े, एक क्षण की भी देरी नहीं की और आपको अपने सेवकों का भी ध्यान नहीं आया। ठीक उसी तरह हम सब के परम पिता परमेश्वर नारायण भगवान गजेंद्र की जान बचाने के लिए स्वयं गरुड़ पर सवार होकर आए। सोचिए, आप सिर्फ इस देश के राजा हैं तो भी सब भूलकर पोते को बचाने के लिए नदी में कूद गए। तो ब्रह्मांड के राजा परम पिता परमेश्वर को हमारी कितनी चिंता होगी। अकबर समझ गया और बोला, मैं गलत सोच रहा था बीरबल, आपके भगवान नारायण परम पिता परमेश्वर ही हैं। नमो नारायणाय नमः। सर्वं श्रीकृष्ण अर्पणम।